हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि work on calculation part two, ठीक है, इसका पार्ट वन आ चुका है। उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में समझाया है कि आपको क्यों अपनी कैलकुलेशन पे काम करना चाहिए, ठीक है। उसमें हमने cubes रूट्स के बारे में देखा था, cubes के बारे में देखा था, क्यूब रूट के बारे में देखा था, ये दोनों के बारे में देखा था, जो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू के बारे में भी और एब्सोल्यूट मतलब जो पूरी पूरी क्यूब रूट होती है। वैसे ही हमने स्क्वायर्स और squareroot के बारे में भी देखा था, ठीक है। तो आज पार्ट टू है और जहाँ तक है आज ही इसका समापन हो जाएगा, ठीक है, इस वीडियो का कैलकुलेशन वाली टेक्निक का। तो आज हम पढ़ने वाले हैं बेसिकली मोटे तौर पे तो हम आज multlipication पढ़ेंगे, multlipication, ठीक है। बट साथ में क्या है ना, कैलकुलेशन में केवल multlipication नहीं होती, दो बल्कि क्या होगी, तीन चीज़ें और होती हैं। क्या? addtion, तीसरा subtraction और चौथा डिवाइड, डिवीज़न, ठीक है। अब ये वाला हम नहीं पढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि जो तो जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं ना, उसमें जो भी नंबर्स आते हैं वो फ्रैक्शंस में आते हैं, वो ऐसे आते हैं कि वो कट जाते हैं, तो उसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। addtion और subtraction अगर आप मेरी वीडियोस देखते होंगे अभी तक तो ये तीनों चीज़ें मैं बेसिकली बता चुका हूँ, ठीक है, अपनी वीडियोस में कई जहाँ जहाँ इस्तेमाल होती वहाँ वहाँ, बट आज इकट्ठा देखेंगे साथ में, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं multlipication से, ठीक है। देखो आ, आपको काफ़ी चीज़ें बताने से पहले मैं आपको दो तीन छोटी-छोटी चीज़ें बता देता हूँ जो कि आप कह सकते हो कि आ, ट्रिक हैं या बोल सकते हो कि वैदिक सूत्र हैं, जो मर्जी आप वो कह सकते हो। सबसे पहले मैं आपको मल्टीप्लाई के दो नियम बताने वाला हूँ, दो रूल। पहला क्या है, रूल वन किसका है, वो है इलेवन की multlipication का, ठीक है। अब जैसे कोई भी नंबर है, सपोज ट्वेंटी थ्री है और आपको इससे इलेवन से मल्टीप्लाई करना है, तो आप क्या करोगे, यूनिट डिजिट को एज इट इज़ लिख दोगे पहले, ठीक है। फिर यूनिट डिजिट के साथ में टेन डिजिट को ऐड कर दोगे, कितना हो गया, तीन तो पाँच, ठीक है। अब देखो यहाँ तो कुछ है नहीं, सब ज़ीरो ही होगा, तो टेन डिजिट को इससे ऐड कर दोगे तो कितना आया, टू प्लस ज़ीरो टू, तो इसका आंसर कितना है, टू फिफ्टी थ्री, ठीक है। एक आप करके देखो, आप तैंतीस है ये, इसकी आपको इलेवन से मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। अब आप कैसे करोगे कि तीन को एज इट इज़ लिख रहे हैं दो, ठीक है, ठीक है। अब तीन की इस तीन से मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा, तीन तीन छः, आगे कुछ नहीं है मतलब ज़ीरो ही होगा, तो तीन प्लस ज़ीरो तीन, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करने का एक तरीका होता कि तैंतीस को आप क्या लिखोगे, इलेवन इंटू थ्री, तो ये कितना आ जाएगा आपको, eleven into three into eleven. और इलेवन का रूट बेसिकली सबको पता होता है कितना होता है, one twenty one into three, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करने के दो तरीके आ सकते हैं आपके दिमाग में। पहला थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। आसान था तो आपने कर दिया।
दूसरा क्या सकता है कि इलेवन इंटू थ्री होता है तीन सौ और इक्कीस इंटू थ्री आता है तिरसठ, तो तीन सौ तिरसठ, ठीक है। ये दो तरीके हैं। ये जो मैंने ब्रेक करा ना, ये सत्रह हो गया, उन्नीस हो गया, ऐसी जो मुश्किल वाली टेबल्स आती है उसमें काफ़ी हेल्पफुल होता है, ठीक है। अब एक बड़ा सा नंबर लेते हैं और उसकी आप मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। इसमें देखो ऐसा बहुत कुछ नहीं है जो आपको मैं सिखाऊं, ठीक है, आसान होता है ये। वन फोर्टी सिक्स की आप मल्टीप्लाई करो इलेवन से, ठीक है। ये केवल छोटी सी ऑब्जर्वेशन है। देखो छः ही हो गया, एज इट इज़ लिख दियो यूनिट डिजिट को, फिर यूनिट डिजिट में टेंथ डिजिट ऐड कर दो, कितना आ जाएगा छः चार दस, कैरी कितना आएगा चार प्लस एक पाँच और एक कैरी, कितना आया छः, ठीक है छः, ठीक। अब एक के आगे कुछ है नहीं तो ये एक ही आएगा। वन सिक्स ज़ीरो सिक्स है इसका आंसर। करके देखना चाहो तो आप क्या करो, वन फोर्टी सिक्स को क्या करोगे टेन प्लस वन लिख लो, ठीक है। अब देखो वन फोर्टी सिक्स कितना हो गया into ten, one four six zero plus one forty six, ठीक है। अब साठ और छियालीस कितना होता है आपके हो गया दो सौ छः, ठीक है। कैरी कितना आया बीस, ठीक है। चलो ऐसे मत करो, जब एडिशन सीखेंगे ना तब देखेंगे ऐसे। देखो छः जीरो छः का छः आया, छः चार दस आया, चार एक पाँच एक छः और एक, देखो वन सिक्स जीरो सिक्स ये है, वन सिक्स जीरो सिक्स ये है, ठीक है, समझ गए ना। ये बस ये इतना सिंपल है। एक लास्ट एग्जाम्पल, ठीक है, ये है बेसिक फाइव के लिए है। देखो फाइव का मल्टीप्लिकेशन के लिए भी एक है, डिवाइड के लिए भी एक है, वो दोनों सेम सी हैं, ठीक है, और एक स्क्वायर्स के लिए भी है। पहले मैं फाइव मल्टीपल में बताऊंगा। देखो अभी फाइव है, इसको आपको सपोज सेवन से मल्टीप्लाई करना है। चलो पहले इवन नंबर लो, आपको एट से मल्टीप्लाई करना है फाइव की, ठीक है। अब सी छोटा नंबर तो आपका एट फाइव से फोर्टी है, ठीक है, बट कोई बड़ा नंबर आ जाएगा तो क्या करोगे, तो देखो ये जो फाइव होता है ना, इसको हम क्या लिखते हैं टेन बाई टू, ठीक है, टेन बाई टू, ठीक है। अब जो भी नंबर आएगा ना, जिससे भी आपको पास से मल्टीप्लाई करनी है, उस नंबर को आधा करके जीरो लगा दो। देखो क्यों, इसको हम क्या लिख सकते हैं eight into ten by two, इसको आधा करोगे जिससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं और ज़ीरो लगा दो, कितना आ गया चालीस, ठीक है। अब देखो बड़ा सा नंबर लेते हैं, अब बताओ इसकी फाइव से मल्टीप्लाई करो ना, नहीं आधा जाएगी आधों को तो, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस वाले नंबर को आधा करो और ज़ीरो लगा दो, कितना गया आठ आठ सोलह, दो दो चार, दो दो चार, चार चार आठ, चार चार आठ एक नौ, लो एक ज़ीरो लगा दो, ये इसका आंसर है। देखो कितना आसान है। वरना आप क्या करते हैं एट फाइव फोर्टी, चार कैरी, फाइव नाइन फोर्टी फाइव, forty nine plus four forty nine, तो इसमें टाइम लगता है, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन में आपको क्या करना है, five equals to ten by two होता है, ठीक है। जब भी मल्टीप्लाई करना है आधा करके ज़ीरो लगा दो। अब वही बात अगर मैं डिवाइड की करूँगा तो जैसे चालीस बाई फाइव है तो आपका हो गया फाइव इंटू एट फोर्टी होता है। चलो ये तो आसान था इसलिए आपने कर दिया, अगर आसान ना होता तो क्या करते, इसको दस मानते, इसको दो करते, ठीक है। अगर आप डिवाइड करोगे तो दुगना कर दोगे और ज़ीरो हटा दोगे, ठीक है। देखो अस्सी आ गया, अब ज़ीरो हटा दो, तो कितना आ गया, आठ आ गया, ठीक है। कितना आसान है। डिवाइड करने में हमको दुगना करना है और मल्टीप्लाई करने में हमें आधा करना है। देखो one six four eight nine six, ये देखो ऐसी कोई नंबर है, मैंने अपनी आ, ऐसे लिख दिया, बस इवन डिजिट है इसीलिए, ठीक है। अब देखो इसको डिवाइड करना है तो क्या करोगे, इसे दुगना कर दो, ठीक है। दुगना करके आप ज़ीरो से क्या करोगे, उड़ा दोगे ज़ीरो, ठीक है। मल्टीप्लाई नहीं कर रहे, डिवाइड कर रहे हैं, ध्यान रखो। डिवाइड देखो सीधा से क्या आएगा, शुरू शुरू में आपको याद ना रहे तो आप क्या सोचोगे नीचे दस आएगा ऊपर दो आएगा, तो मतलब मल्टीप्लाई करना है छः दो से और जीरो हटा देना है। अब देखो छः छः बारह, आठ आठ सोलह एक सत्रह, नौ नौ अठारह एक उन्नीस, आठ आठ सोलह एक सत्रह, चार चार आठ एक नौ, सोलह दूनी बत्तीस और एक ज़ीरो हटा देना है तो कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करोगे तो, डिवाइड करोगे तो, ठीक है। चेक करके देख लो, फाइव थ्री से फिफ्टीन, फोर्टीन आया, फाइव टू ज़ा टेन, फोर्टी एट, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, यही बनेगा, ठीक है। तो मोटा सा मतलब क्या है, शुरू शुरू में आपको याद रखना पड़ सकता है, बट बाद में आप करते जाओगे ना practice तो आपको नंबर दिखेगा ना फोर्टी एट इंटू फाइव, आप सीधे लिख दोगे टू ट्वेंटी फोर, ठीक है, ठीक है। सीधे लिखोगे आप, कैसे, क्योंकि आपने अपने आप को दिमाग को ट्रेन कर लिया। जब भी मल्टीप्लाई करोगे तो क्या करना है, डिवाइडेड बाई टू करके इंटू ज़ीरो कर देना है, मतलब ज़ीरो लगा देना है, ठीक है, नम उसमें रिजल्टेंट में, ठीक है, इंटू टेन कर देना है, ठीक है। और जब भी डिवाइड करोगे, जब भी डिवाइड करोगे तो इंटू टू करना है और नीचे टेन करना है, ठीक है। तो ये फाइव का क्यों है, मल्टीप्लिकेशन के लिए, ऐसी चार के लिए होती है, बट उससे पहले मैं पाँच स्क्वायर के बारे में बताता हूँ। देखो कोई भी नंबर है जिसके यूनिट डिजिट में पाँच है, देखो सिक्सटी फाइव ले लो, चलो पहले आसान लेते हैं, पहले लेते हैं ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब कोई भी नंबर है जिसका यूनिट डिजिट में फाइव है तो आप क्या करोगे, इसका तो स्क्वायर कर दोगे, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव। अब जो अगला नंबर है ना, जैसे ज़ीरो है, ज़ीरो है ना, अब इस ज़ीरो की आप इसके हायर नंबर, अगला जो नंबर है उससे मल्टीप्लाई कर दोगे, कितना आएगा ज़ीरो, तो आंसर कितना आ गया ज़ीरो ट्वेंटी फाइव, मतलब पच्चीस। अब सपोज पंद्रह है, ठीक है, अब पाँच का मल्टीप्लाई करो आप, पच्चीस आ गया, ठीक है। अब वन की आपको किससे मल्टीप्लाई करनी है, तो वन इंटू वन का अगला कौन सा आता है टू, तो कितना आएगा टू, तो ये कितना आ जाएगा टू ट्वेंटी फाइव। पंद्रह का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव होता है ना। पैंतीस का करके देख, पच्चीस का करके देख लो, चलो पच्चीस का तो मैक्सिमम लोगों को याद ही होता है। पच्चीस का स्क्वायर कितना आएगा, आप कहोगे पाँच का स्क्वायर कर ले, कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब टू ये है और टू की मल्टीप्लाई हमें इसके करनी है अगले नंबर से, तो क्या है वो तीन है, तो टू थ्री या सिक्स, छः सौ पच्चीस। आप कोई सा भी नंबर ले लो, तो कोई सा भी नंबर ले लो, उसकी मल्टीप्लाई आप ऐसी करोगे, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव आ गया और फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ठीक है, इतना आसान है, ठीक है।
अब ऐसा नहीं कि ये जो डिवीज़न है, ये ये square वाला फंडा है, ये केवल टू डिजिट में काम करेगा, थ्री डिजिट में भी काम करेगा। फोर डिजिट में बताऊंगा नहीं क्योंकि इतने बड़े आते नहीं। सपोज वन वन फाइव है, ठीक है, इसका square करना है तो यूनिट डिजिट का आप क्या करोगे, square लिख दोगे ऐसे ही, ठीक है। अब इलेवन है, इलेवन इंटू ट्वेल्व कितना होता है, अभी बताया था ना ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कैसे करना है, टू को ऐसे लिख दो, ठीक है, टू प्लस वन कितना आ गया, टू प्लस वन आ गया थ्री, वन अब ऐसे हो जाएगा, तो ये इसका आंसर है one thirty two two five, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले लो, टू ट्वेंटी फाइव इंटू का square करना है आपको अब, ठीक है। कैसे क्या करोगे, यूनिट डिजिट को आप यूनिट डिजिट का square लोगे, कितना आएगा, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब ट्वेंटी टू है ये, ट्वेंटी टू की मल्टीप्लाई से कितने करनी है, ट्वेंटी थ्री से, नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री है ना, अब या तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री की टेबल याद हो आपको, अगर नहीं है तो आप इसको करो eleven into two into twenty three three, ठीक है। अभी तक मैं वैसे ही नंबर ले रहा हूँ कि आपका पिछला डिवीज़न हो जाए, ठीक है। अब देखो ट्वेंटी थ्री इंटू टू कितना होता है, फोर्टी सिक्स इंटू इलेवन, ठीक है, इलेवन। अब देखो छः को ऐसे लिख दो, ठीक है। अब छः की चार को मैं ऐड कर दो, छः चार आ गया दस, चार और एक पाँच, कितना आ गया फाइव जीरो सिक्स, तो मतलब यहाँ कितना आएगा फाइव जीरो सिक्स। अपना फ़ोन उठाओ, कैलकुलेटर उठाओ और टू ट्वेंटी फाइव का square करके देख लो, यही आएगा, ठीक है, five zero six two five, ठीक है। तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव का square. देखो वैसे तो ये जो नाइन के साथ भी चलता है एक, ठीक है, बट वो special case है और इतना हमको ज़्यादा घुसना नहीं है क्योंकि कैलकुलेशन वाला पेपर हमारा आ, केवल कैलकुलेशन पेपर नहीं है, तो वो मैं आपको ये नाइन वाला जो है ये नहीं बताऊंगा, ठीक है। आप क्या है ना, वो एक छोटी सी बता रहा हूँ। देखो nine into one, nine into one equals to nine, ठीक है, nine into two eighteen, nine into three twenty seven, nine into four तो कितना आएगा थर्टी सिक्स। तो कुछ ऑब्जर्व कर रहे हो क्या इसमें, ten minus one, ten minus ten minus one nine होता है, टेन माइनस टू एट होता है, टेन माइनस थ्री कितना होता है सेवन होता है, टेन माइनस फोर कितना होता है सिक्स होता है, ठीक है। ये ये होता है, बट हमें नहीं जाना इसमें, हर चीज़ में हमको इतना नहीं घुसना कि हम कैलकुलेशन पे ही रह जाएं, हम वही करेंगे जिसका प्रैक्टिकल अप्रोच हो, प्रैक्टिकल यूज़ हो, ठीक है। तो नाइन का नहीं बता रहा मैं आपको, ठीक है। देखो मल्टीप्लाई के एक बचा अब चार का, अगर कोई नंबर फोर से मल्टीप्लाई या फोर से डिवाइड है, ये देखो वैसे तो ये हर चीज़ में अप्लाई हो सकते हैं ना, बट मैंने आपको चार पाँच ही क्यों बता रहा हूँ ग्यारह, क्योंकि ये बहुत कॉमनली यूज़ होता है, ठीक है। अब देखो अब चार का क्यों बता रहा हूँ ना, आप जब भी परसेंटेज क्वेश्चन करोगे तो आपको घड़ी घड़ी दिखता होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ ये, ठीक है। तो वैसे तो मैं बहुत बता चुक बता चुका ये वाला, तो आपको क्या करना है ना, देखो पच्चीस परसेंट आई है कभी भी क्वेश्चन में, तो आपको पता है वो पच्चीस परसेंट होता है वन बाई फोर, ठीक है, इंटू मानो एक सौ बीस है, ठीक है, एक सौ बीस, तो सबको पता है फोर वन ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तीस आ गया इसका आंसर, ठीक है। बट चालीस, suppose twenty five percent off कितना दे रखा है, दो सौ अस्सी दे रखा है, ठीक है। पच्चीस परसेंट देखते हैं आपके दिमाग में क्या आएगा, सात से डिवाइड कर दे और एक ज़ीरो लगा दे, ठीक है, ठीक है, आंसर आ गया ना। अब देखो, अब फॉर एग्जांपल पच्चीस परसेंट नहीं दे रखा, ट्वेंटी फाइव इंटू दो सौ अस्सी दे रखा है मुझे, तो क्या करोगे, तो आप क्या करोगे, चार से डिवाइड करोगे और दो ज़ीरो लगा दोगे, तो एक ज़ीरो इसका कितने ज़ीरो आएंगे, फिर तीन ज़ीरो आ जाएंगे। देखो मल्टीप्लाई करके देख लो, चाहे ट्वेंटी फाइव को आप लिख सकते हो हंड्रेड बाई फोर इंटू बारह सौ अस्सी लिखा था ना ऊपर मैंने, दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी, देखो फोर वन ज़ा फोर सेवन ज़ा ज़ीरो, एक दो तीन, कितना आया सात एक दो तीन, ठीक है, आ गया ना तीन ज़ीरो। ये मैंने चार क्यों लिख दिया यहाँ पे, ये है यहाँ पे सात, ठीक है, क्या हो रहा है, ठीक है सात, फोर से डिवाइड करें ना ट्वेंटी सेवन की, इसलिए ट्वेंटी सेवन आया। एक ज़ीरो इस ये वाला आ गया, दो ज़ीरो पच्चीस का जब हम सौ लिख देंगे तो वो आ जाएगा, ठीक है। ये सारी वो चीज़ें हैं जो पेपर में बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं, ठीक। चलो इतना मैंने आपको बता दिया। अब एक एग्जांपल और लेते हैं, तो इसका वन बाई फोर का, फिर इसका इसका समापन कर देते हैं। सपोज लिखा है ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ छः सौ चौबीस, तो आप अब देखो नीचे परसेंटेज लिखा है, तो आपके दिमाग में क्या आएगा सीधे कि इसको चार से डिवाइड कर दो, कितना आएगा, बारह पंचे साठ होता है, फोर वन ज़ा फोर, ठीक है, twenty two carry, four five twenty, four six twenty four, ठीक है। अब हमने इसको चार से डिवाइड करा है, ठीक है। अब परसेंटेज भी तो है, परसेंटेज हमें क्यों नहीं करना, कुछ नहीं करना, क्योंकि अगर हम इसको ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो इसको हम सौ बाई चार ही तो लिखेंगे, और जो परसेंटेज है ये भी तो वन अपॉन हंड्रेड बन जाएगा, तो परसेंटेज को हमें भूल जाना है, इसमें केवल चार से डिवाइड कर देना है, ठीक है। ऊपर क्या किया था मैंने, ऊपर भी तो यही किया था, ठीक है। तो देखो, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, जब भी परसेंटेज होगा, आ, आपको अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट में कुछ भी दे रखा हो नंबर, ठीक है, वो परसेंटेज में दे रखा है, तो आप पस, सीधे क्या करेंगे, वन बाई फोर कर देंगे, ठीक है, सीधे वन बाई फोर, क्योंकि पच्चीस परसेंट की वैल्यू तो खुद ही वन बाई फोर होती है, ठीक है। अब देखो अगर केवल ट्वेंटी फाइव परसेंट दे रखा है, ट्वेंटी फाइव दे रखा है, वन थ्री थ्री टू, इसकी मल्टीप्लाई करनी है, तो आपको क्या करेंगे, आप इसको चार से डिवाइड करेंगे और फिर डबल ज़ीरो लगा देंगे, ठीक, ये आपका आंसर हो गया। चलो अब मूव करते हैं अपने multlipication पे। Multlipication पे देखो अभी तक भी multlipication ही था, बट वो कुछ special case थे। अब क्या है, अब मैं जनरलाइज चीज़ सिखाने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़-, पढ़ेंगे, आ, बेस मेथड, बेस मेथड, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो दस का बेस ले सकते हो, पचास का ले सकते हो, सौ का ले सकते हो, लेने को आप कितने का ले सकते हो, बट जो हमें बैंक के एग्ज़ाम में किसी कंपटीशन में हमारी हेल्प कर सकते हैं वो तीन ही बेस हैं, ठीक है, क्योंकि हमें कैलकुलेशन भी करनी है और जल्दी भी करनी है, ठीक है। अब देखो पहले मैं दस का बेस दिखाऊँ सिखाऊंगा, फिर सौ का बेस दिखाऊंगा, फिर पचास का सिखाऊंगा, और मन में करना भी सिखाऊंगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप लिखते ही करोगे। देखो कोई नंबर ले लो सबसे पहले, आ, आपको थर्टीन का square पता है ना कितना होता है, वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। ये मैं बता के क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आपको आसानी समझ हो जाएगी। देखो ये थर्टीन जो है हमें थर्टीन इंटू थर्टीन करना है, ठीक, क्या करना है, थर्टीन इंटू थर्टीन। अब देखो थर्टीन किसके पास है, दस के पास में है, तो देखो थर्टीन यहाँ लिख देंगे, एक बार हमें एक बार यहाँ लिख देंगे, ठीक है, क्योंकि दो बार मल्टीप्लाई हो रही है। अब कितना ऐड करूँ दस में कि थर्टीन आ जाए, आप क्या होगा तीन ऐड कर दे। कितना ऐड करूँ दस में कि थर्टीन आ जाए, आपका होगा तीन ऐड कर दे, ठीक है, आ गया थर्टीन। अब देखो ये कितना होता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, इनकी मल्टीप्लाई करनी है हमें, ठीक है, थ्री यूनिट इनकी मल्टीप्लाई करनी है, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब तेरह प्लस तीन कितना गया, सोलह, सोलह, ठीक है। तो बेस टेन पे ना, टेन पे आपको इलेवन से लेके नाइनटीन तक के जो नंबर हैं उनमें आप बिना पेन उठाए करेंगे, अभी सिखाऊंगा कैसे, ठीक है। फिलहाल आप वो समझो concept. देखो आपको ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करना है, ठीक है, ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करना है, तो आप क्या करोगे, दो बार पहले बारह लिखोगे, एक बार ऐसे एक बार ऐसे, फिर आप बताओ दस प्लस, हाँ, दस में कितना ऐड करूँ कि बारह आ जाए, आपको अगर प्लस दो करना है। दो क्यों कर रहा हूँ यहाँ पे प्लस दो, क्योंकि हमारा दस बेस है, ठीक है। अब दस में कितना ऐड करूँ बारह आ जाए, आपको अगर प्लस टू कर दे, ठीक है, प्लस टू। अब इन दोनों की तो हमें मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है, कितना आएगा, टू टू ज़ा फोर प्लस में, ठीक है। अब इसकी, इसकी और इसकी हमें एडिशन करनी है, कितना आ गया, बारह दस दस बारह चार बारह दूनी बारह प्लस दो चौदह, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं कि आप इन्हीं की करो, क्रॉस में आप किसी का भी एडिशन कर सकते हो, इसकी करोगे इसकी करोगे तब भी आपको चौदह ही मिलेगा, ठीक है, चौदह। अब मेरे ख्याल से square जो थे कॉमन कॉमन वो तो आपको समझ में आ गए होंगे। हम एक बार थर्टीन इंटू ट्वेल्व करते हैं, ठीक है। अब देखो मेरे को थर्टीन की मल्टीप्लाई करनी है तो यहाँ लिखूंगा थर्टीन, ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करनी तो यहाँ लिखूंगा ट्वेल्व। कितना जोड़ूँ दस में कि तीन आ जाए, तेरह आ जाए, आपका हो गया प्लस तीन। कितना जोड़ूँ दस में कि बारह आ जाए, आपका हो गया प्लस टू, ठीक है। अब मैंने क्या कहा कि इनकी करनी है हमें मल्टीप्लाई, कितना आ गया थ्री टू ज़ा सिक्स, दोनों प्लस में है तो इसलिए प्लस सिक्स, ठीक है। अब तेरह और दो कितना आ गया आपका हो गया पंद्रह, ठीक है। अब चाहे इसको देख लो, बारह और तीन कितना आ गया पंद्रह, तो इसका आंसर कितना आ गया वन फिफ्टी सिक्स, ठीक है। एक लास्ट एग्जाम्पल, फिर उसके बाद हम करेंगे क्या आ, दिमाग में, देखो बारह इंटू उन्नीस ले लेते हैं, सत्रह इंटू उन्नीस। अब देखो सत्रह यहाँ लिखो, उन्नीस यहाँ लिखो, ठीक है। दस में कितना जोड़ूँ कि सात आ जाए, सत्रह आ जाए, आपके के सात जोड़ दे। दस में कितना जोड़ूँ कि नौ आ जाए, उन्नीस आ जाए, आपके के नौ जोड़ दे, ठीक है। वापस में क्या होऊंगा कि इन दोनों का एडिशन करना है, कितना आ जाएगा नौ सात, इन दोनों का, इन दोनों का क्या करना है multiplication, कितना आएगा नाइन सेवन जा आपका होगा सिक्सटी थ्री प्लस का सिक्सटी थ्री, क्योंकि दोनों पॉजिटिव हैं, ठीक है।
पॉजिटिव। अब देखो, अब आपसे मैंने कहा था कि ये जो नंबर्स हैं इनका क्रॉस में एडिशन करना है, ठीक है। कितना आ गया? उन्नीस सौ सात, आपका हो गया छब्बीस, छब्बीस। इसमें मन नहीं कर रहा इन वाले क्रॉस करने का, तो आप इन दोनों का क्रॉस कर लो। नौ सात कितना होता है? सोलह, एक दो छब्बीस, तो इसका कितना आ गया? इसका आंसर बताओ कितना आ गया। अब आप ये नहीं कहोगे टू सिक्स सिक्स थ्री है इसका आंसर, ये नहीं है इसका आंसर। देखो हमारे जो नंबर हैं वो किस पे है, बेस किस पे है हमारा? टेन पे, ठीक है, सिंगल डिजिट पे है। तो इसका मतलब क्या है, ये जो नंबर है ना इसको हमको ज़ीरो इस वाले नंबर में ऐड करना है। कितना आ जाएगा? छब्बीस प्लस छः, ठीक है, इन यहाँ पे आएगा तीन, तो छब्बीस छः कितना होता है? बत्तीस, कितना आ जाएगा? थ्री ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब चाहो तो आप करके देख लो, सत्रह इंटू उन्नीस, देखो सत्रह ही आ गया, उन्नीस ही आ गया। इसको एक काम करो, सत्रह लिखो, इसको बीस माइनस एक लिख लो। कित अब सत्रह इंटू दूनी, सत्रह इंटू दो कितना होता है आपका? तीन सौ चालीस, ठीक है, तीन सौ चालीस माइनस सत्रह कितना आ गया? दस में सात गया तीन, ठीक है, तीन में से गया दो, तीन, थ्री ट्वेंटी थ्री आया ना, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अगर आपका बेस टेन है तो आप केवल यूनिट डिजिट कंसिडर करोगे, ठीक है। अगर आपका बेस हंड्रेड है तो आप कितना यूनिट डिजिट कंसिडर करोगे? दो। जितने भी जीरो होंगे उतने हमको बेस कंसिडर करने हैं नंबर यूनिट डिजिट वाले। जैसे मैंने यहाँ पे तीन, केवल तीन लिया ना, बाकी जो नंबर था छः इसको इस वाले नंबर में ऐड कर दिया वैसे, ठीक है। जब सौ वाला समझाऊंगा तो आपको और समझ में आएगा। चलो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, सत्रह इंटू सोलह, ठीक है, ये लास्ट एग्जाम्पल है, फिर इसके बाद मन में करना सिखाऊंगा। सत्रह यहाँ लिखो, सोलह यहाँ लिखो, कितना जोड़ूँ दस में कि सत्रह आ जाए आपका के प्लस सेवन, कितना जोड़ूँ दस में कि सोलह आ जाए आपका के प्लस छः, ठीक है। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा? सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, ठीक है, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। अब सत्रह सत्रह और छः कितने होंगे आपका हो गए तेईस, तेईस, ठीक है। अब चाहे इसमें देख लो, सोलह सात सात छः कितना, तेरह, एक दो तेईस। अब देखो हमारा बेस कितना है, आप क्या हो गया, हमारा बेस है टेन, कितना है हमारा बेस? टेन। तो हमें कितने डिजिट लेना है? यूनिट डिजिट ही लेना है केवल, ठीक है। और जो बाकी होगा यूनिट डिजिट के अलावा उसको हम आगे ऐड कर देंगे। देखो तेईस प्लस चार कितना होगा? सत्ताईस, और दो यहाँ से आ गया, तो ये हमारा आंसर है, ठीक है। अब ये तो हो गया मन इसमें लिख लिख के करने वाला। अब मैं आपको मन में करने का सिखाता हूँ। देखो थर्टीन इंटू ट्वेल्व, ठीक है, ये करना है, ठीक है। आप इसको कैसे भी कर सकते हो कि आप इसको पहले थर्टीन इंटू ट्वेल्व से भी कर सकते हो या ट्वेल्व इंटू थर्टीन से भी कर सकते हो। आपका को बात तो एक ही है, हाँ बात एक ही है, बट आपको मैं डिफरेंस समझा रहा हूँ कैसे। देखो बारह, अब आपको बारह इंटू तीन नहीं करना, आपको क्या करना है, ये तो छोटे नंबर है, आसान नंबर तो कर लोगे। यूनिट डिजिट्स के आप मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया? थ्री टू ज़ा आपका हो गया सिक्स आ गया, थ्री इंटू टू ज़ा कितना हो गया? सिक्स, ठीक है। अब बारह और तीन कितना गया आपका हो गया पंद्रह, वन फिफ्टी सिक्स ही आएगा ना, ठीक है। अब चाहे इसमें कर लो, यूनिट डिजिट की कर लो, मल्टीप्लाई कितना आएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है। और तेरह, तेरह और इसका यूनिट डिजिट कितना, तेरह दो पंद्रह, वन फिफ्टी सिक्स आ गया ना मनी मन में, ठीक है। अब एक आप मन में करो, चौदह इंटू पंद्रह, सोलह करो, ठीक है। अब क्या करना है, यूनिट डिजिट की मल्टीप्लाई कर दो, कितना आया सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, कैरी आया दो, ठीक है। सोलह चार बीस, बीस दो बाईस, ठीक है। अब चाहे आप सोलह इंटू चौदह करके देख लो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, कैरी दो, चौदह छः बीस, बीस दो बाईस, ठीक है। ये ग्यारह से लेकर उन्नीस तक एप्लीकेबल है, ठीक है। जब भी आपके पास कोई भी नंबर आए जो ग्यारह से उन्नीस तक जा रहा है, आप सीधे यही करोगे, ठीक है। यूनिट डिजिट की मल्टीप्लाई करोगे, उसको जितना कैरी आएगा तो उसको साइड रखोगे और एक को दूसरे के यूनिट से ऐड कर दोगे, बस ख़त्म। लास्ट और कर लेते हैं, सत्रह इंटू उन्नीस, नाइन सत्रह उन्नीस की देख लो, देखो नाइन सेवन होता है सिक्सटी थ्री, छः आया हाँ कैरी, उन्नीस और सात कितना होता है आपका कोई छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस, थ्री ट्वेंटी थ्री आ गया ना इसका आंसर, ठीक है। तो ग्यारह से उन्नीस तक, ठीक है। अब हम देखते हैं बेस ट्वेंटी लेके, सपोज हर कोई नंबर जो है ना, अच्छा इससे पहले एक चीज़ हो, अगर मेरे को मल्टीप्लाई करनी है इलेवन इंटू नाइन, ठीक है। वैसे तो ये देखो देखने में आसान लग रहा है, बट यहाँ मेरा उद्देश्य जो है ना, इलेवन ही लेते, फिर आप कहोगे वही वाला लगा, ट्वेल्व इंटू नाइन करना है, ट्वेल्व इंटू नाइन करना है, ठीक है। वैसे तो सबको पता होता है बारह नम कितने होते हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं पता और आपको बेस मेथड से करना है तो आप क्या करोगे, बारह ऐसे लिखोगे नौ, दस में कितने एक्स्ट्रा हैं बारह, आपके हो दो, दस में से नौ कितने कम है आपके हो माइनस वन है, ठीक है। अब देखो मैं क्या कह रहा था, इन दोनों को हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो कितना आ जाएगा ये माइनस टू। अब ध्यान आया, अब पता चला कि मैं इतनी देर से प्लस टू और माइनस क्यों लिख रहा था, इसलिए लिख रहा था, ठीक है। अब बारह माइनस एक आपका हो गए ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह, ठीक है, ग्यारह, ग्यारह। बट अब ये माइनस दो है ना, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको एक कैरी इधर ले जाएंगे, तो ग्यारह बन जाएगा दस और दो बन जाएगा आठ, ठीक है। यहाँ पे अगर जो भी निगेटिव आएगा उसको दस में से माइनस कर देंगे, क्यों, यहाँ से हम दस एक ही तो भेज रहे हैं, वन प्लस ज़ीरो, ठीक है, तो एक सौ आठ आ जाएगा। एक को करके देख लो चाहे, तेरह इंटू सात कितना आएगा, आप सोचोगे दस तेरह ये है, प्लस तीन आ गया तेरह, ठीक है, सात ये है, ये आएगा माइनस तीन, ठीक है, थ्री इंटू थ्री हो गया माइनस नाइन, तेरह में से तीन गया आपका हो गया दस। अब एक दस इसको नौ को हमें वो बनाना है पॉजिटिव में, तो दस में से एक माइनस कर दो, कितना गया एक। अब हमने एक कैरी लिया ना, तो कितना आ गया नाइन वन नाइन्टी वन, तेरह सत्ते इक्यानवे होते हैं ना, ठीक है, ये हो गया आपका तेरह सत्ते इक्यानवे, ठीक। तो ये हो गया बेस टू में।
अब सोचो कोई नंबर है जो टू डिजिट में है, सोचो twenty one into twenty three करना है। अब अब हम बेस लेंगे ट्वेंटी, ठीक है, बेस ट्वेंटी लोगे क्या? नहीं, हम लेंगे बेस ट्वेंटी लेंगे, टेन ही लेंगे, ठीक है। काम करेंगे हम टेन पे, बट यूज़ करेंगे ट्वेंटी की तरह। कैसे? देखो ट्वेंटी वन है ना, ट्वेंटी से कितना ज़्यादा है? प्लस वन, ठीक है। अब ये ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी से कितना ज़्यादा है? प्लस थ्री। फिर से मैं सेम क्या आऊँगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लो, क्या आएगा? प्लस थ्री। इन दोनों को ऐड कर दो क्रॉस में, कितना आएगा? इनको कर लो या किसको भी कर लो, कितना आएगा? तेरह, इक्कीस तीन चौबीस, ठीक है। अब बेस ट्वेंटी है ना, अब देखो ट्वेंटी कैसे बनता है, बनता है टेन इंटू टू से। तो आप क्या करोगे, जो भी ये वाला नंबर आएगा, इधर वाला, इधर वाला, इसको आप कर दोगे दुगना, कितना आ गया? फोर्टी एट, थ्री को ऐसे ही लिखा रहने दोगे तो आंसर कितना हो गया? फोर एट्टी थ्री, ठीक है। आप चाहे करके देख लो, twenty one into twenty three, देखो twenty one into twenty three है, इसको हम लिख सकते हैं twenty plus one into twenty three, ठीक है। अब देखो ये कितना आ जाएगा, दो तो चार तीन तीन छः जीरो प्लस ट्वेंटी थ्री, कितना आ गया? अस्सी, eighty three, four eighty three, साठ और बीस अस्सी होता है ना, ये कितना है? फोर एट्टी थ्री। आप इसको भी मन में कर सकते हो। चलो एग्जाम्पल लेते हैं, तेईस इंटू छब्बीस, ठीक है, ये कितना ज़्यादा है? प्लस तीन, ये कितना ज़्यादा है? बीस में छः, छः ज़्यादा है, तो छः दिया अट्ठारह, ठीक है, आ गया। अब तेईस में छः ऐड करोगे तो कितना आएगा? उनतीस, उनतीस का दूना कितना होता है? फिफ्टी एट। अब देखो मैंने कहा था टेन है तो केवल हम ज़ीरो केवल एक ही है तो एक ही लेंगे, तो कितना आ जाएगा? इसको इसमें ऐड कर दो तो फाइव नाइन एट, इसका आंसर कितना आ गया? फाइव नाइन एट। चाहे आप अपने कैलकुलेटर से करके देख लो, twenty three into twenty six जब आप करोगे तो आपको फाइव नाइन एट ही मिलेगा, ठीक है। समझ में आ गया ना क्या करना है? देखो एक लास्ट एग्जांपल ले रहा हूँ और इसको बहुत ध्यान से सुनना, और ये मैं मन में करके दिखाऊंगा पहले, फिर लिख के। इससे क्या होगा कि आप मन में करने के सक्षम हो जाओगे। Twenty seven into twenty eight लेना है, ऐसा नहीं कि मैं इसमें तीस नहीं ले सकता बेस, मैं तीस भी ले सकता हूँ, बट मैं फिलहाल आपको बीस समझा रहा हूँ ना, ठीक है। अब देखो क्या करना है, यूनिट डिजिट के हमें मल्टीप्लाई करना है। हमने इलेवन इंटू नाइनटीन में भी यही किया था ना कि ट्वेल्व इंटू थर्टीन था, तो हमने यूनिट डिजिट की मल्टीप्लाई की थी ना, तो वैसे हमें इसकी क्या करना है, यूनिट डिजिट की मल्टीप्लाई करना है। कितना है, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, फिफ्टी सिक्स ऐसे लिख लो, ठीक है। अब देखो सत्ताईस, इसमें हमने क्या कहा था, एक पूरे नंबर को ले लो, एक पूरे नंबर को ले लो और दूसरे के यूनिट डिजिट में ऐड कर दो, ठीक है। अब इसमें भी हम क्या करेंगे, एक पूरे नंबर को ले लेंगे और दूसरे के यूनिट डिजिट में ऐड कर देंगे, तो बताओ कितना आएगा, अट्ठाईस सौ सात, आपका हो गया पैंतीस, ठीक है, पैंतीस। अभी पाँच भी तो है इसमें ऐड। अब मैंने कहा था इस नंबर को आपको दुगना करना है क्योंकि बीस हमारा वो क्या है, बेस है, तो पैंतीस दूनी कितना होता है, सत्तर, सत्तर। अब ये फिफ्टी सिक्स है, बट हमें तो केवल छः ही चाहिए ना क्योंकि यूनिट डिजिट है। अब इस फाइव को हम इसमें ऐड कर देंगे तो कितना आएगा, सेवन फिफ्टी सिक्स, ठीक। आपको अब मेरे ख्याल से बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, याद भी हो गया होगा, ठीक है। एक, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, तेईस इंटू चौबीस, ठीक है। अब देखो तेईस इंटू चौबीस आसान है, इंटू चौबीस। आप क्या करोगे? हाँ यूनिट डिजिट्स को ऐड मल्टीप्लाई कर लोगे, कितना आएगा? चार तिया बारह, एक आया कैरी। यूनिट क्योंकि बेस दस है ना, इसलिए एक कैरी लिख दिया मैंने, ठीक है। अब एक नंबर को पकड़ लो और दूसरे का ऐड कर दो, कितना गया? चौबीस तीन सत्ताईस, सत्ताईस का दुगना आपका हो गया फिफ्टी फोर, ट्वेंटी सेवन का दुगना कितना होता है? सात सौ चौदह पाँच, ठीक है। अब एक कैरी है ना ये, इसको इसमें ऐड कर दो, कितना आएगा? Five five two, five five two. अब आप चाहो तो तेईस इंटू चौबीस अपने कैलकुलेटर में करके देख लो, फाइव फाइव टू ही इसका आंसर आएगा, इतना आसान होता है, ठीक है। तो इसकी हेल्प से आपको तेईस चौबीस की टेबल ना ही याद करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जितने में आप टेबल याद करोगे इतने में आप इससे कर दोगे, उससे पहले ही कर दोगे, ठीक है। अब चलो ये जो एग्जाम्पल है ना हमने जो लिया था सत्ताईस अट्ठाईस वाला, इसको बेस तीन से करते हैं। देखो सत्ताईस अट्ठाईस, सत्ताईस की मल्टीप्लाई करनी है हमें अट्ठाईस से, ठीक है। अब बेस कितना है हमारा? थर्टी है, ये कितना है? दस का तीन गुना है, ठीक। देखो अब तीन गुना है ना, अब मैं हमेशा कहता आ रहा हूँ कि यूनिट डिजिट की मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। मैंने कहा था अभी तक हर बार नंबर को लिख लो इधर, ठीक है। अब देखो तीस में से सत्ताईस कितना कम है आपका हो गया माइनस तीन, तीस में से अट्ठाईस कितना कम है आपका हो गया माइनस दो, ठीक है। अब इन दोनों की हमें क्या करनी है? मल्टीप्लाई, ठीक है। कितना आ गया? थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स। अब सत्ताईस में से दो गया आपका हो गया पच्चीस, ठीक है। अब हमारा बेस हालांकि तीस है, दस तीस क्या होता है, आ, दस का तीन गुना होता है, तो इस नंबर को हमें इंटू थ्री करना है, कितना आएगा? पचहत्तर, और ये सिक्स ऐसे दिया जाएगा। सेवन फिफ्टी सिक्स आ गया आंसर। ऊपर देखना कितना आ रहा था, सेवन फिफ्टी सिक्स आ गया, सेवन फिफ्टी सिक्स। देखो कितना आसान है। तो इसका मतलब कंक्लूजन क्या है ना कि अगर आपको थर्टी के पास वाले नंबर दिख रहे हैं तो थर्टी का बेस ले लो, ट्वेंटी के पास वाले नंबर लिख रहे हैं तो ट्वेंटी ले लो, ठीक है। अब so for example twenty eight into twenty nine आ गया, ठीक है। दोनों कम है तीस से, तो इसलिए square इनके क्या हो जाएंगे? पॉजिटिव हो जाएंगे। तो एक कम है, ये दो कम है, ये दो टू इंटू वन कितना आ जाएगा? थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये दोनों कम है इसलिए प्लस आ जाएगा, ठीक है। अब हमको बताओ नौ जोड़ना है कि माइनस एक जोड़ना है? माइनस एक जोड़ना है। ध्यान रखना हमेशा इस साइड पे जो नंबर से जितना कम या जितना ज़्यादा होता है वो लिखते हैं। अब ये तीस में से एक कम है तो अट्ठाईस में से एक माइनस करोगे कितना आएगा? सत्ताईस, और हमारा बेस कितना है? तीस है, तो इंटू थ्री कर दो, सत्ताईस थ्री कितना होता है आपका हो गए थ्री सेवन ट्वेंटी वन, थ्री टू ज़ा six eighty one, eight one three, twenty eight into twenty nine करके देख लो आंसर कितना आएगा, यही आएगा एट वन, अरे मैंने तीन को लिख दिया, टू इंटू वन तो टू ही होता है, ठीक है, थोड़ी सी गलती हो गई है, माफ़ कर देना, टू इंटू वन टू ही होता है, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम्पल आ गया। एक लास्ट एग्जाम्पल ले लें, छब्बीस इंटू सत्ताईस कर लेते हैं, छब्बीस इंटू सत्ताईस आप क्या हो गए, ये तीन कम है, ये चार कम है, दोनों कम है, तो तीन इंटू चार कितना होता है? बारह, थ्री फोर से ट्वेल्व होता है, ठीक है। और देखो छब्बीस और माइनस तीन कितना आ गया, छब्बीस से माइनस तीन करोगे आप तो आपका हो गया तेईस आ जाएगा। हालांकि हमारा बेस तीन है ना, थर्टी के बेस पर कर रहे हैं हम, ठीक है। तो दस का तिगुना है तो इसलिए हम कर देंगे तीन से मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा? थ्री थ्री से नाइन, थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, और एक ही आ गया तो सत्तर दो, ठीक है। अब आप चाहें तो छब्बीस इंटू सत्ताईस करके देख लो, छब्बीस इंटू सत्ताईस कितना आएगा, सात सौ दो। अब ये वाला एग्जाम्पल आप मन में करोगे, twenty three into twenty five, ठीक है। तो दोनों बीस, अब देखो आप कह रहे हो कि ये बीस के पास में है, तीस से दूर है, तो हम बीस का बेस लेंगे मन में, ठीक है। अब ये प्लस थ्री है, प्लस फाइव है, तो पाँच दिया होता है पंद्रह, कैरी आया वन, और तेईस सौ पाँच कितना होता है अट्ठाईस, अट्ठाईस और अट्ठाईस का दुगुना कितना होता है छप्पन, छप्पन और एक सत्तावन, तो इसका आंसर कितना आ गया फाइव सेवेंटी फाइव। देख लो कितना आसान है, twenty three into twenty five करोगे ना तो आपको फाइव सेवेंटी फाइव ही आंसर मिलेगा, ठीक। तो मेरे ख्याल से हो गया अपना, दस का भी हो गया, बीस का भी हो गया, तीस का भी हो गया, ऐसे आप पचास का ले सकते हो। उससे पहले मैं आपको सौ से समझा देता हूँ, ठीक है। बेस हंड्रेड लेते हैं पहले, बेस हंड्रेड, ठीक है। अब देखो अगर आपको नाइन्टी नाइन की नाइन्टी एट से मल्टीप्लाई करनी है, सब कुछ सेम है, चाहे दस का बेस लो, बीस का लो, पचास का लो, प्रोसेस सबका सेम है। अब देखो ये नाइन्टी नाइन है, यहाँ लिखोगे नाइन्टी नाइन, यहाँ लिखोगे नाइन्टी एट, ये सौ से कितना कम है आपका हो गया माइनस वन हो जाएगा, सौ से कितना कम है आपका हो गया माइनस दो हो जाएगा। तो अब इन दोनों की आप करोगे मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा minus one into minus two, आपका हो गया टू, ठीक है। निन्यानवे से दो गए, आपका हो गया सत्तानवे, तो आ गया सत्तर। एक चीज़ और ध्यान रखना कि बेस हमारा हंड्रेड है, तो मैंने ऊपर कहा था ना कि जितने ज़ीरो होंगे उतने हम लेंगे। अब देखो यहाँ तो आपने एक ही लिया है, जबकि ज़ीरो दो हैं, तो यहाँ क्या आएगा zero, nine seven zero two, ठीक है। एक एग्जाम्पल और, ninety nine into ninety seven कितना कम है तीन, कितना कम है एक, तो तीन की एक से मल्टीप्लाई करोगे आपका होगा तीन, ठीक है। अब दो हंड्रेड बेस है हमारा, तो दो ज़ीरो आना चाहिए, तो ज़ीरो लगा दो, ठीक है। नाइन्टी नाइन में कितना कम है माइनस तीन, तो नाइन्टी नाइन माइनस तीन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। देखो इतना आसान है, अगर आप थोड़ा सा इसको practice करोगे ना तो आप ये सब चीज़ें करने लग जाओगे हाथों हाथ। अब बड़ा एग्जांपल लेते हैं, ninety three into nine eighty eight ले लेते हो, ठीक है। ये बारह कम है, ये ये सात कम है, तो बारह सत्ते कितने होते हैं चौरासी। देखो यहाँ तो ऑलरेडी दो आ गए, तो हमें और कुछ नहीं करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी तिरानवे माइनस बारह कितने होते हैं आपका हो गए एटी, तो इस इसका आंसर कितना, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा एट वन एट फोर। चाहे आप इसको करके देख लो, ठीक है। ठीक, तो ये हो गया अपना तरीका। अब देखो मैंने आपको बीस का और तीस का बेस लिया था, तो मैंने कहा था टेन इंटू टू कर लो या टेन इंटू थ्री कर लो, ठीक है। पचास का भी आपको बेस लेना है ना, तो आप क्या कर सकते हैं टेन इंटू फाइव भी कर सकते हैं और हंड्रेड बाई टू भी कर सकते हैं, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आपको forty four into forty six करना है, तो आप क्या करेंगे सौ मान लो बेस, ठीक है, सौ बेस मान लिया, ठीक है। तो ये आया फोर्टी फोर, ये आया फोर्टी सिक्स, ठीक है। अब देखो ये कितना कम है पचास से, आपका हो गया छः कम है, ये कितना कम है आपका होगा चार। वापस मैं सेम कह रहा हूँ कि इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया चौबीस। देखो बेस अभी हम सौ लेके चल रहे हैं, ठीक है, चौबीस। अब फोर्टी फोर में से माइनस चार कितना आएगा चालीस, ठीक है, चालीस आ गया। अब देखो जब हम बेस हमने टेन ले रखा था और मल्टीप्लाई कर रहे थे तो हम इस नंबर की मल्टीप्लाई कर रहे थे, ठीक है। अब हमने सौ ले रखा है, पचास पर हमें काम करना है तो हमें दो से डिवाइड करना है, तो हम इसी नंबर को दो से डिवाइड कर देंगे, कितना जाएगा बीस चौबीस। करके देख लो आप, forty six into forty four, answer आपको यही मिलेगा। समझ गए हो? तो अब आप मेरे ख्याल से बिना पेन उठाए भी कर सकते हो, ठीक है। अब देखो ये कितना कम है, तीन कम है, ये दो कम है, तो थ्री टू जा सिक्स आ गया, बेस हमारा सौ है तो ज़ीरो ले लेंगे, ठीक है, ठीक है। अब देखो फोर्टी सेवन माइनस दो आपका हो गया फोर्टी फाइव, इसका हमें आधा करना है तो कितना आ जाएगा साढ़े बाईस, साढ़े बाईस, ये आ गया जीरो छः, ठीक है। अब आगे क्या करना है इसके बताओ, इसको हम क्या लिखेंगे बाईस, इसको इस आधे को हम लिखते हैं ना पचास, तो पचास प्लस छः कितना आ जाएगा छप्पन, तो कितना आ जाएगा बाईस प्लस बाईस छप्पन इसका आंसर, ठीक है। तो forty seven into forty eight करके देख लो चाहे आप अपने फ़ोन में। बाई टू को हम सौ का क्या लिखते हैं, सौ में जब बेस लेंगे तो हम लिखेंगे पचास ही लिखेंगे ना, वो पचास प्लस छः कितना होता है छप्पन ही तो होता है, इसलिए एक एग्जाम्पल और लेना है, चलो एग्जाम्पल ले लो आप, forty seven into forty odd even का एक केस ले लें, फोर्टी सिक्स ले लो, ठीक है। देखो ये माइनस तीन है, ये माइनस चार है, तो माइनस तीन माइनस चार हो गया माइनस बारह, ठीक है, माइनस प्लस बारह, ठीक है। अब देखो फोर्टी सेवन में से आप चार घटाओगे कितना बचेगा फोर्टी तीन, फोर्टी थ्री, ठीक है, फोर्टी थ्री। अब हमें बेस हमने सौ लिया है बट हमें पचास पे काम करना है तो इसका आधा कर दो, तो तिरालीस का आधा कितना होगा आपका हो गया साढ़े बाईस, साढ़े इक्कीस, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव, ठीक है, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव, ठीक है, प्लस आ, कितना बारह, ठीक है। अब देखो ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव है तो इसको हम लिख सकते हैं ना twenty one one by two plus बारह, प्लस क्यों लिख रहा हूँ मैं, ये बारह ऐसे लिख रहे दो, ठीक है, प्लस बारह ये उसको रिप्रेजेंट कर रहा है कि दोनों निगेटिव थे, ठीक है। तो इक्कीस है ये और ये आ गया पचास कर दिया मैंने, ये तो इक्कीस पूरा इट इज़ रहेगा ना, ठीक है, इक्कीस ऐसा है, पचास हम इसको दे रहे हैं ना, देखो यहाँ भी बाईस तो मैंने ऐसे लिख रहने दिया था, हम पचास इसको दे रहे हैं इसलिए छप्पन आ गया, ठीक है। ये इक्कीस एज इट इज़ रहेगा, इक्कीस तो रहेगा ना, हम उसको दे रहे हैं दान, एक्स्ट्रा जो है वो दान कर रहे हैं हम इसको, तो हमारे पास फिफ्टी एक्स्ट्रा है तो हमने पचास प्लस बारह कर दिया, बासठ हो गया, तो इक्कीस बासठ इसका आंसर है। ये सारी चीज़ें मन में हो जाती हैं। अब आपको एक सौ एक इंटू एक सौ तीन करना हो तो आप क्या क्या ये तीन ज़्यादा है एक ज़्यादा है, तो थ्री वन जा थ्री, अब बेस हमारा कितना है सौ है, तो दो जीरो है तो दो आ जाएगा, ठीक है। एक सौ एक प्लस एक सौ तीन आपका एक सौ चार, तो आंसर कितना आ गया एक सौ चार जीरो तीन। करके देख लो आप, एक सौ एक इंटू के साथ खेलना सीख गए होगे, ठीक है। बेस मेथड को अप्पा तरीके से समझने के बाद दो चार एग्जाम्पल लेते हैं, मन में करेंगे, ठीक है।
वैसे तो मैं सारे बता चुका, क्या एग्जाम्पल लूँ, तेरह इंटू पंद्रह, पहले करो दस से, ठीक है, दस से करो तो आप कहोगे ये दो ज़्यादा है, ये पाँच ज़्यादा है, तो फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। अब दस है तो एक ही आएगा, तो एक कैरी आ गया, बारह पाँच सत्रह और एक अट्ठारह, तो एक सौ अस्सी आ गया, ठीक है। और दूसरे तरीके से कैसे करना है कि बारह इंटू सोलह करो, चलो यूनिट डिजिट से मल्टीप्लाई कर दो, छः दूनी बारह, ठीक है। अब सोलह दो अट्ठारह और एक उन्नीस, ठीक है। जब भी दस से ग्यारह आए ना तो आप सीधे ऐसे ही करना, ठीक है। यूनिट डिजिट्स की मल्टीप्लाई करी, फिर एक को दूसरे, एक नंबर को दूसरे के यूनिट डिजिट्स के साथ में ऐड कर देना और फिर कैरी ऐड कर देना, ठीक है। तो आ जाएगा one twenty nine, one ninety two जो भी आंसर है। इक्कीस इंटू तेईस करो, दोनों बीस के पास में, तो दस को बेस मानेंगे और बीस को बेस मानेंगे और इंटू टू कर देंगे, ठीक है। अब देखो ये बीस में एक ज़्यादा है, ये बीस में तीन ज़्यादा है, तो मन में करो तीन इंटू वन आपका हो गया तीन, फिर इक्कीस और तीन आपका हो गए चौबीस, ठीक है। अब मैंने बेस कितना माना है बीस, इंटू टू करा है तो कितना आ जाएगा फोर्टी एट और यहाँ आ जाएगा तीन। अब चाहे करके देख लो इक्कीस इंटू तेईस अपने फ़ोन में, दिमाग में, मन में जैसा करना है, तो कितना आएगा आंसर फोर एट्टी थ्री, ठीक है। अब आप करके देखो forty four into thirty nine, ठीक है। अब देखो ये पचास के पास में है ना, तो आप क्या करोगे कि पचास बेस मान लोगे, ये कितना कम है आपका कोई छः, ये कितना कम है ग्यारह कम है, ठीक है। ग्यारह इंटू छः आपका कोई छियासठ, ठीक है। सौ माना है ना मैंने, तो दो आ गए, ठीक है, दोनों निगेटिव में है तो इसलिए प्लस। अब फोर्टी फोर में से माइनस ग्यारह घटाओगे तो आपका होगा तैंतीस आएगा। अब मैंने बेस माना है सौ, तो इसको भी आधा करना पड़ेगा। अभी कितना आ जाएगा साढ़े सोलह, अभी कितना है छियासठ। अब इसको हम लिख सकते हैं पचास, one and sixteen one by two है ना ये, और ये छियासठ, तो इसको लिख सकते हैं पचास, तो सोलह और पचास प्लस छियासठ कितना आएगा आपका हो गए, ये हो गया छः, छः पाँच ग्यारह, एक सौ सोलह आ गया तो सौ से ज़्यादा हो गया। तो आप क्या करोगे सोलह का ऐसे लिख दोगे और इसको इधर ऐड कर दोगे, कितना आ जाएगा सेवनटीन वन सिक्स, ठीक है। ये इसका आंसर है। अब चाहें तो हो जाती है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से हमने क्या सीख लिया, मल्टीप्लिकेशन सीख लिया। अब देखो ये तो कुछ special case है ना कि किससे पास है किससे दूर है। अब मैं आपको सिखाता हूँ एक जनरल फार्मूला जो आपको हर एक में काम करेगा, ठीक है। एक तरीका ये है कि आप ना टेबल इनको ऐसे, आपके जो कोई बड़ी बड़ी टेबल है, ठीक है, ये तो ये जो मैं फॉर्मूला बताने वाला हूँ ना ये अलग है फ़िलहाल, ये मैं अभी आपको कुछ और बता रहा हूँ। तो आप क्या कर सकते हो, इनको आप मन में कर सकते हो कि तेईस को ऐसे करा मैंने, मन में क्या करा बीस प्लस चार लिख लिया। फिर आप इसको कर सकते हो कि तेईस दूनी, तेईस दूनी होता है चार सौ साठ, चार सौ साठ में तेईस का चार जोड़ूंगा तो कितना आएगा आपका हो गए बीस चौक अस्सी, अस्सी और बारह बयानवे, तो कितना आएगा दो नौ चार तेरह, फाइव ट्वेंटी थर्टी टू। तो ये एक तरीका ये भी है। बट अगर मैं बट अगर इसे मैं वैदिक मैथ से करता ना तो मैं जल्दी कर लेता। कैसे कि मेरे को पता है ये तीन जाता है, ये चार जाता है, तो चार हो गया बारह, ठीक है बारह, ठीक है तेईस, तेईस और चार आपका होगा सत्ताईस, ठीक। फिर बेस दो है तो सत्ताईस का दुगना करोगे, सत्ताईस दूनी कितना होता है चौवन और एक ही है पचपन, तो फाइव फाइव टू।
ठीक है, तो ये ये गलत लिख दिया होगा मैंने, ठीक है। अच्छा नौ छः पंद्रह ही तो होता है, ठीक है, नौ छः पंद्रह ही होता है, नौ छः पंद्रह होता है, ठीक। तो आपकी मर्जी है, आप कैसे करो। वैदिक मैथ्स अगर आप थोड़ा टिप पे ले आए ना अपने, तो आप जल्दी कर लोगे। एक एग्जांपल ले लो कि आप सत्ताईस इंटू छब्बीस करके देख लो, इसको क्या करोगे आप बीस प्लस सात कर लोगे इंटू छब्बीस कर लोगे, एक तरीका ये है। या आप इसको क्या करोगे सत्ताईस इंटू तेरह इंटू दो, ठीक है। अब आप सोचो कि इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा कि सत्ताईस इंटू छब्बीस को मैथ से कर, वैदिक मैथ से तीस का लोगे तो भी इतना टाइम लगेगा और उसका लोगे तो भी इतना टाइम लगेगा। कैसे, ये सात ज़्यादा ये छः ज़्यादा, तो कितना हो गया बयालीस, ठीक है, बयालीस, ठीक है। और सत्ताईस और छः कितना होता है तैंतीस, तैंतीस दूनी छियासठ, छियासठ और चार ये कितना है तो कितना आएगा सात सौ दो, ठीक है। ये बहुत आसान होता है वैदिक मैथ्स। सत्ताईस इंटू छब्बीस का आंसर आप जब चेक करोगे ना तो आपको यही मिलेगा, ठीक है। तो छब्बीस को वैदिक मैथ्स उससे कर देना थर्ट थर्टी से बेस मान के, तब भी इससे कम ही टाइम लगता। पूछो कैसे, देखो ये कितना कम है, आ, ये तीन कम है, ये चार कम है, तो चार तिया हो गया बारह, ठीक है। सत्ताईस में से चार गया तेईस, तेईस का दुगना, तेईस का तिगुना कितना होता है आपका होगा थ्री थ्री नाइन, थ्री टू जा सिक्स, एक ये है तो सत्तर दो, सात सौ दो, ठीक है। तो ये बहुत कम टाइम लेता है, बस कंडीशन ये है कि आपने इसकी practice की हो, ठीक है। दो चार दिन पाँच सात दिन आप कर लोगे ना practice, फिर उसके बाद आप ऑटोमेटिकली इसको अपने उसमें अप्लाई करना लगोगे आपके नॉर्मल CALCULATIONS में, बट उससे पहले थोड़ी practice करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपको कल पैंतालीस वाले चालीस तीस तक के ही क्यूब बोले थे कि चालीस से पैंसठ तक आसान होते निकालने, ठीक है, इसलिए मैंने आपको नहीं बोले थे आगे। तो मेरे ख्याल से हो चुका। और एक चीज़ और multlipication में आपको मैं बता दूं, एक डिजिटल सम करके कुछ होता है, डिजिटल सम करके, बैंक वाले हो ना तो इसके चक्कर में मत पड़ना, कुछ हाथ नहीं लगेगा, ठीक है। अगर मन हो तो ट्राई करके देख लेना खुद ही। और यूनिट डिजिट से भी कर सकते हो आप। इलेवन का मैंने बता ही दिया आपको, फाइव का बता दिया, फोर का बता दिया, मेरे ख्याल से मैंने आपको सारा कुछ बता दिया मल्टीप्लाई में तो कम से कम। बस अब बचा क्या है, यूनिवर्सल मेथड। देखो multlipication का यूनिवर्सल मेथड ये जो है ये हर जगह लगता है। देखो नंबर लेते हैं दो, तेईस इंटू तैंतीस ले लेते हैं, ठीक। अब आप ये मत सोचना कि इनको हम बेस बीस से या तीस से नहीं कर सकते, मैं आपको अभी करके दिखा देता हूँ। बीस का मान के चलो, ये तीन ज़्यादा ये तेरह ज़्यादा, तो तीन तिया तीन इंटू थर्टीन इंटू थ्री कितना होता है थर्टी नाइन, ठीक है। अब देखो तेईस प्लस तेरह कितना होगा आपका हो गए थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का दुगना कितना होगा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू और दो आपके हो गए सेवेंटी फाइव। तो हो तो जाता है, बट हमें नहीं करना ना ऐसे। जो चलो ये तो फिर भी आसान आए थे, कोई मुश्किल नंबर आता suppose eighty seven into forty three, अब बताओ लगाओ कौन सा बेस लगाओगे, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जनरल मेथड आ रहा हूँ अब मैं। देखो इस वाले नंबर की इससे मल्टीप्लाई करो, कितना आ जाएगा फोर एट जा थर्टी टू, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दी। अब आप क्या करोगे, इसकी इससे मल्टीप्लाई करो, ठीक है, प्लस इसकी इससे मल्टीप्लाई करो, कैसे, seven into four, seven into four plus आठ इंटू तीन, ठीक है, प्लस, ठीक है, ये आ गया। और तीसरा क्या है, आपने इन वाले डिजिट्स की मल्टीप्लाई कर ली, आपस में कर ली, बचे तो ये दोनों, इनकी मल्टीप्लाई कर दो, सात या इक्कीस, ठीक है। अब देखो कितना आ जाएगा, एक बार मैं साफ साफ लिख के दिखाता हूँ, eighty seven into forty three, ठीक है, देखो एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू, देखो सात सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट, अब एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, कितना आ गया फिफ्टी टू, पाँच ऐसे लिख दो, दो ऐसे लिख दो, अब सात या इक्कीस, दो ऐसे लिखो, एक ऐसे लिखो, कितना आ गया एक, दो दो चार, पाँच दो सात, three, three four three seven four one है, चेक कर लो चाहे आप आंसर, ठीक है। तो एक तरीका ये है, और ये जो है ना, ये यूनिवर्सल मेथड है, ये बहुत आसान आसानी से हो जाता है। एक एग्जांपल ले लें, fifty nine into seventy three, ठीक है। पहले अच्छा ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आप पहले इन्हीं को करो जैसे मैं कर रहा हूँ, उल्टे कर लो, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, सात ऐसे लिखा, दो नीचे आ गया, ठीक है, ठीक। अब देखो नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, ठीक है, और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, कितना आ गया आपका, हो गया सेवेंटी एट आ गया, तो सेवन ऐसे लिखो, आठ ऐसे लिख दो, और फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तीन ऐसे लिखो, पाँच ऐसे लिख दो, ठीक है, कितना आ गया सात, आठ दो दस, सात पाँच बारह, एक तेरह, तीन एक चार, फोर थ्री ज़ीरो सेवन। आप आंसर चेक कर लेना, फिफ्टी नाइन इंटू सेवन का क्या आएगा, सेवेंटी थ्री का यही आएगा, फोर थ्री ज़ीरो सेवन। तो आपके विषय आप इधर से चलो कि उधर से चलो, बट ये क्या है, जनरलाइज्ड है, जहाँ भी आपको बेस न दिखाई दे कोई आसपास में तो ये लगाओ, ठीक। ये बहुत आसान तरीका है। मैं आपको एक बार अलग अलग पेन से लिख के बता देता हूँ जिससे कि याद रखे रखो। आ, कोई नंबर ले लेते हैं, forty seven into sixty nine, ठीक है। देखो पहले करना है फोर इंटू सिक्स, ठीक है, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, पहला स्टेप क्या है, फोर इंटू सिक्स की मल्टीप्लाई, ठीक है, ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। अब दूसरा स्टेप क्या है, जो अंदर वाले नंबर है उनकी मल्टीप्लाई सेवन इंटू सिक्स, ठीक है। स्टेप टू क्या है, सेवन इंटू सिक्स प्लस अब जो बाहर वाले नंबर है इनकी मल्टीप्लाई, इनको मैं अलग नंबर से आ, इसको मैं इससे हाईलाइट करता हूँ, ठीक है। कितना आ गया, नाइन इंटू फोर, ये स्टेप टू है, कितना आ गया, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, कितना आ गया, छः दो आठ, चार तीन सात, सात ही आ गया, ठीक है। इसको हमने क्या लिखा, सेवेंटी एट को हमने ऐसे लिखा, ठीक है। अब हमारे पास क्या बचा, एक ही नंबर बचा, क्या है, seven into nine. Step three क्या है, स्टेप थ्री है Seven into nine equals to sixty three. अब इस सिक्सटी थ्री को हमने क्या लिखा, छः और तीन, और कलर से नोट करना कि कैसे बताया है। वैसे ही तीन ऐसा आ गया, ऐड कर दो, आठ छः चौदह, सात पाँच बारह, तीन, थ्री टू फोर थ्री इसका आंसर, ठीक है। फोर्टी सेवन इंटू, आप जब भी करोगे ना forty seven into sixty three तो आपको आंसर मिलेगा सिक्सटी नाइन, सॉरी यही थ्री टू फोर थ्री, ठीक है। तो ये बहुत बेसिक तरीका है जिससे आप कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, काफ़ी लंबी हो गई है, लमसम चालीस पचास मिनट की हो गई है। तो हमारे पास क्या बचा, एडिशन और क्या डिवी subtraction, ठीक है, वो मैं अलग से बना दूंगा, वरना इसमें कोई इतनी बड़ी ज़रूरत नहीं है। आप मेरी वीडियोस देखते होगे ना तो मैं आपको ऑलरेडी सब बता चुका हूँ, ये बेस से ऊपर लेके प्लस करना, बेस से नीचे माइनस करना, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा वैसे, बट आप वैसे सीख ही चुके हो वो चीज़ें, ठीक है। तो हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद और खूब practise कीजिए। और हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात, ये जो आपकी पीडीएफ है ना, ये concept vardhanam हमारा टेलीग्राम चैनल है, सी उस पर आपको एज इट इज़ मिल जाएगी, vardhanam V A R D H A N A M, ठीक है, vardhanam। सारी पी डी एफ्स वहीं मिलती हैं, चाहे वो mains का डी आई हो तो उसकी पी डी एफ भी वहीं मिलेगी, डी आई pre का हो उसकी पी डी एफ भी वहीं मिलेगी, concept वीडियोज़ हो वो भी वहीं मिलेगी, speed test हो वो भी वहीं मिलेगी, कर ले फटाफट, कर ले फटाफट वीडियो की है तो वो भी पीडीएफ वहीं मिलेगी, ठीक है। जो भी पीडीएफ होगी, जो भी वीडियो आएगी उसकी पीडीएफ आपको सब कहाँ मिलेगी, concept vardhanam टेलीग्राम चैनल पे। तो इसको सब्सक्राइब, इसको क्या करोगे आप, ज्वाइन करोगे, ठीक है। मैंने यूट्यूब पे आज तक सब्सक्राइब करने नहीं बोला, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये अपना पर्सनल आपका वो है कि आपको समझ में आ रहा है तो आप सब्सक्राइब करोगे, नहीं आ रहा तो मैं हज़ार बार बोलूँगा तब भी नहीं करोगे, ठीक है। मैं इसको क्यों सब्सक्राइब करने बोल रहा हूँ टेलीग्राम को, इसके पीछे रीज़न ये है कि अगर आप मेरी वीडियोस देख रहे हो और आपने एक बार वीडियो देख ली है तो मैं नहीं चाहता कि आप मेरी वीडियो दोबारा देखो, अगर आपको समझ में आ गया है, क्यों? उससे आपका टाइम वेस्ट होगा। आप सीधे जाइए टेलीग्राम पे और उस पर आप क्या करोगे, पीडीएफ डाउनलोड करो और सॉल्व कर लो, ठीक। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ आपका समय बचाने के लिए। अगर मैं वाई टी पे कभी सब्सक्राइब करने नहीं बोलता तो मैं टेलीग्राम पे भी नहीं बोल सकता, ठीक है। बट मैं क्यों बोल रहा हूँ, जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। तो अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक आप बहुत मेहनत से पढ़ो और जय हिंद। हिंदुस्तान का तिरंगा हमेशा सबसे ऊपर रहे। चलिए।